हे गाइस नमस्कार, मैं आपका दोस्त अमित। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपके प्यार और आपके रिस्पेक्ट के लिए स्टूडेंट्स तहे दिल से शुक्रिया। गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग आपसे बहुत ज्यादा एजुकेशनल और इंफॉर्मेटिव मैं बात करने वाला हूं। मेरे पास बहुत सारे पिछले काफी टाइम से बच्चों के फोन कॉल्स और बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर जो बच्चे कहीं भी पढ़ रहे हैं, हम लोग बात करेंगे bachelor of education Haryana MD Chaudhary Ranveer Singh university या पूरे देश में जितनी भी यूनिवर्सिटी काम कर रही हैं कि भाई यूजीसी जो है Promote करता है बच्चों को या यूनिवर्सिटी Promote करती है, और यूजीसी अगर Promote करती है तो वो प्रमोशन क्यों नहीं दे रही, अगर यूनिवर्सिटी प्रमोशन देती है तो वो क्यों नहीं दे रही, इसका क्या कारण है। देखिए गाइस, जितने भी देश के अंदर यूनिवर्सिटी है, खासतौर से हरियाणा की हम लोग बात करेंगे, बाकी कोई और भी यूनिवर्सिटी है, तो अभी कुछ टाइम पहले एक यूजीसी ने एक सर्कुलेशन जारी किया था कि किसी ने एक फेक न्यूज चला दी थी कि यूजीसी ने बोला है कि भाई जितने भी स्टूडेंट है सभी स्टूडेंट को क्या Promote किया जाएगा, और बाद में यूजीसी ने उस न्यूज का क्या खंडन भी किया था कि हमने इस प्रकार की कोई भी नोटिफिकेशन या कोई भी नोटिस नहीं निकाला है कि हम लोग बच्चों को Promote करेंगे। अब सवाल यहां पर यह हो रहा है कि बच्चे ना टेक्निकली चीजों को नहीं समझ पा रहे हैं कि भाई यूजीसी Promote करती है या स्टेट गवर्नमेंट Promote करती है या फिर जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वो Promote करती है, वो क्या चीज है। भाई सबसे पहले ना ध्यान से एक बात समझो, जो बच्चे मेरी बात से यकीन करते हैं, जो ट्रस्ट करते हैं, मेरी एक बात को ध्यान से ये समझो कि सबसे पहले जो यूजीसी है वो किसके अंडर में आती है। यूजीसी क्या है, वो एचआरडी मिनिस्ट्री यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो एजुकेशन एचआरडी मिनिस्टर होता है, जो फिलहाल रमेश पोखरियाल जी हैं, उनके अंडर में क्या है एजुकेशन यानी कि जो एचआरडी मिनिस्ट्री है वो आती है, और यूजीसी भी क्या है उनके अंडर में ही आती है। अब एक बात ये ध्यान से सुनो, काफी बच्चे ये कह रहे हैं कि भाई यूजीसी जो है वो सभी बच्चों को Promote करेगी। भाई पहली बात तो एक बात ध्यान से सुनो, जब यूनिवर्सिटी को या यूजीसी को किसी चीज का प्रमोशन करना होता है तो यूजीसी क्या है सर्कुलेशन नहीं निकालती, क्योंकि लास्ट ईयर क्या हुआ था आप लोगों को पता है कि जितने भी कॉलेजेस थे, जितने भी यूनिवर्सिटी थे, वो क्या है यूजीसी के फैसले के अगेंस्ट क्या है सुप्रीम कोर्ट में गई थी, और वहां पर जो लॉयर थे लास्ट मोमेंट पे यानी कि एक सवा महीने वो मुकदमा चला, और उसमें क्या है यूजीसी को, यूजीसी के फेवर में क्या है सुप्रीम कोर्ट ने क्या अपना जजमेंट दिया कि यूजीसी ने बोला कि भाई जो फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट है ना, यानी कि फाइनल ईयर सेमेस्टर के जो स्टूडेंट है उनको Promote किया जाए, बाकी अगर और कोई इंटरमीडिएट स्टूडेंट है फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर का या फर्स्ट ईयर का कोई भी स्टूडेंट है, चाहे वो बीएड करे चाहे वो कुछ भी करे, उनको क्या है प्रमोशन दिया जा सकता है, और वो भी डिपेंड करता है स्टेट गवर्नमेंट पर, जो यूनिवर्सिटी है उस यूनिवर्सिटी पर। तो सारा का सारा माजरा ये था। अब बच्चे ये पूछ रहे हैं कि सर यूजीसी को Promote करने में क्या दिक्कत आ रही है, या फिर जो यूनिवर्सिटी है वो बच्चों को Promote क्यों नहीं कर रही है। भाई पहले तो एक बात ध्यान से सुनो, क्योंकि जो कोरोना वायरस जो बीमारी है वो अभी नई बीमारी नहीं है, वो एक सवा साल पुरानी बीमारी है। तो जब लास्ट ईयर ये बीमारी नहीं आई थी, जब यूजीसी सुप्रीम कोर्ट में जाकर जो है यूजीसी के फेवर में फैसला गया था, अब तो ये बीमारी सवा साल पुरानी हो चुकी है, तो भाई यूजीसी ऐसे नोटिफिकेशन क्यों निकाले कि बच्चों को Promote किया जाए। अब यहां पर टेक्निकल बात समझने वाली ये है कि गवर्नमेंट ऐसा फैसला इसलिए नहीं लेती कि भाई ऐसे ही सभी बच्चों को अगर Promote कर दिया जाए तो भाई जो डिग्री है, जो बच्चा चाहे इंजीनियर कर रहा है, चाहे वो एमबीबीएस कर रहा है, चाहे वो बीटेक कर रहा है, चाहे वो बीएड कर रहा है, चाहे वो बीए कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो भाई ऐसे ही बच्चों को बिना एग्जाम दिए अगर डिग्री या मार्कशीट अवार्ड की जाती तो उसकी जो वैल्यू है वो क्या है, जीरो है। क्योंकि भाई देखो सीधी सी बात है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन भी यही समझता है और गवर्नमेंट भी यही समझता है। अब दूसरा फैक्टर यहां पे ये काम करता है कि पिछली बार एमडीयू ने जो ना बैचलर ऑफ एजुकेशन के जो स्टूडेंट थे उनको Promote किया था। भाई इस साल क्या दिक्कत है, देखो चौधरी रणवीर सिंह यूनिवर्सिटी ने एग्जाम लिए थे, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी लिए थे, डी क्रस्ट बाकी लगभग सभी यूनिवर्सिटी ने एग्जाम लिए थे। एमडीयू ने लास्ट मोमेंट पर, क्योंकि बहुत लेट हो चुका था, इसलिए बच्चों को क्या Promote कर दिया। तो बच्चे अब ये बोल रहे हैं सर इस साल जो यूनिवर्सिटी है या यूजीसी है वो क्या है, सर्कुलेशन क्यों जारी नहीं कर रही। भाई मैंने आपको बता दिया कि एचआरडी मिनिस्ट्री जब तक यूजीसी को कोई नियम कायदा नहीं बताएगी, यूजीसी अपने हाथों को बांधकर वहीं बैठी रहेगी कि भाई जैसा सरकार बोलेगी वैसा हम लोग बच्चों को Promote करेंगे। अभी तो फिलहाल मार्केट के अंदर प्रमोशन की कोई बात ही नहीं है। दूसरी बात क्या आती है, यूजीसी किस पर छोड़ देती है, स्टेट गवर्नमेंट पर। मैंने बताया था मान लो आप हरियाणा से बीएड या एमएड कुछ भी कर रहे हो तो हरियाणा गवर्नमेंट जो हायर एजुकेशन हर स्टेट का एक बोर्ड होता है, वहां से जो शिक्षा मंत्री होते हैं, जो एजुकेशन मिनिस्टर होते हैं, वो क्या है एक सर्कुलेशन जारी करते हैं कि भाई इन इन यूनिवर्सिटी में या जितनी भी हमारे प्रदेश के अंदर जितनी भी स्टेट के अंदर यूनिवर्सिटी है उन यूनिवर्सिटी में ये सर्कुलेशन भेजते हैं कि भाई इन क्लास के बच्चों को या इस ईयर के बच्चों को क्या Promote किया जाए। तो अभी यूनिवर्सिटी ने और स्टेट गवर्नमेंट ने और यूजीसी ने ऐसी कोई भी नॉर्म्स, कोई भी नोटिस नहीं निकाला है अभी। इसीलिए क्या है, क्योंकि देखो यूनिवर्सिटी Promote नहीं करना चाहती, सीधी सी बात मैं आपको बता दूं, जो बच्चे प्रमोशन के भरोसे बैठे हुए हैं, तरह तरह के यूट्यूब पे चैनल पे वीडियो देख रहे हैं कि अब आज खबर आई है बच्चे Promote हो सकते हैं, वो सिर्फ क्या है गाइस, स्पेकुलेशन है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। आपको ट्रस्ट करना है जब तक यूजीसी कोई नोटिफिकेशन ना निकाले या फिर स्टेट गवर्नमेंट क्या है हायर एजुकेशन कोई नोटिस ना निकाले कि भाई किन बच्चों को Promote किया जाएगा। जब लास्ट ईयर बच्चे Promote हुए थे हरियाणा के अंदर तो बकायदा हायर एजुकेशन ने क्या है एक लेटर जारी किया था कि इंटरमीडिएट जो स्टूडेंट है, जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट नहीं है, उनको Promote किया जाए। तो भाई बाकी जो सेकंड ईयर के जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे उनके जो एग्जाम है वो अक्टूबर में लिए गए थे। तो इसीलिए यूनिवर्सिटी ने क्या है बच्चों के जो एग्जाम है वो जो बीएड के हैं या किसी और चीज के जो एग्जाम है, उन एग्जाम को क्या है अगस्त में या फिर सितंबर में आगे उनको डाइवर्ट कर दिया है। तो काफी बच्चे यही मुझसे पूछ रहे कि जी प्रमोशन बता दो सर, हमारा Promote होंगे कि नहीं होंगे। भाई मैं फिर आप लोगों को एक बात कह रहा हूं बहुत रिस्पेक्ट से कि अपनी स्टडी को कंटिन्यू करते रहो, क्योंकि आप टीचर बनने वाले जो बच्चे बीएड कर रहे हैं, एमएड कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, भाई आप लोग फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट हो उनको तो खासतौर से तैयारी करनी चाहिए, वो तो किसी प्रमोशन के चक्कर में बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। अब जो इंटरमीडिएट स्टूडेंट है उनका कोई नोटिफिकेशन नहीं है, ना UGC चाहता, ना सेंट्रल गवर्नमेंट चाहती और ना स्टेट गवर्नमेंट चाहती, क्योंकि हर जगह जो है ऐसा ही क्या माजरा है, क्योंकि सवा साल पुराना ये वायरस है। अब बच्चे कहते हैं हम लोग क्या करें, भाई कुछ मत करो, अपनी स्टडी को कंटिन्यू करो। यार लॉकडाउन लगा हुआ है, अपनी स्टडी को आराम से पढ़ो, क्या दिक्कत क्या है मुझे ये बताओ। भाई आपने पूरा साल स्टडी करी है, फिर आप फ्री की डिग्री लेने में क्यों यकीन करते हो? एक बात मान के चलो, अगर यूनिवर्सिटी आपको Promote कर भी देती है तो प्रमोशन का सीधा सा फंडा साठ पैंसठ परसेंट वो आपको नंबर देंगे। हो सकता है उससे कहीं ज्यादा मेहनत करके बाई चांस यूनिवर्सिटी आपके ऑनलाइन जब एग्जाम लेगी तो उससे ज्यादा कई नंबर आपके आ सकते हैं, क्योंकि जब बैचलर ऑफ एजुकेशन के लास्ट ईयर हरियाणा में महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी में एडमिशन वो जो बच्चे के एग्जाम हुए थे तो ऑनलाइन एग्जाम के अंदर बच्चों के 80 टू 85 परसेंट भी नंबर बने हैं, जो जनरली ऑफलाइन में नहीं बनते। यानी कि अगर ऑनलाइन एग्जाम आप लोगों के होते भी हैं तो बहुत अच्छी बात है, उसमें परसेंटेज आप लोगों का ज्यादा अच्छा बनेगा। तो इसीलिए इस प्रकार की कोई भी यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे कुछ भी इस प्रकार की खबर है कि भाई Promote हो रहे हैं, ये हो रहे हैं, अभी कुछ नहीं है। आपको दो चीज चेक करनी है, UGC का ओरिजिनल नोटिफिकेशन या फिर स्टेट गवर्नमेंट के जिस भी स्टेट में आप रहते हो वहां का जो हायर एजुकेशन है वो लेटर निकालेगा, वो नोटिफिकेशन निकालेगा कि किन बच्चों को Promote किया गया है। बाकी जितने भी ये स्पेकुलेशन वीडियोस यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, कहीं भी सोशल मीडिया पे चल रही है, उनके बारे में बिल्कुल मत सोचो, अपनी स्टडी को कंटिन्यू करते रहो। और फर्दर कोई जब ऑफिशियली एक नोटिस आता है तो डेफिनेटली हम लोग अपने चैनल पे डालेंगे, तो घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। तो गाइज आज का वीडियो इतना ही था कि Promote हो गया नहीं हो गया, UGC क्यों नहीं करी। वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज इसके लिए लाइक, शेयर एंड कमेंट, और हर हाल में चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं किसी एक नेक्स्ट वीडियो में, till then bye and take care guys, मुस्कुराते रहना। Thank you so much.